एक बार फिर से स्वागत है आपका singh auto zone के स्पेशल एपिसोड में। दोस्तों, काफ़ी टाइम के बाद मैं दोबारा से आपके साथ फेस टू फेस बात कर रहा हूँ। एक रीज़न है, बड़ा रीज़न ये है कि आज मेरी एक हज़ार वन थाउज़ेंड वीडियोस कंप्लीट हो गई है YouTube Singh auto zone channel पर। आप सब जानते हैं कि इस चैनल पर इलेक्ट्रिकल व्हीकल अपडेट्स के साथ साथ renewable energy, battery technology, fuel cell technologies या जो रिलेटेड टेक्नोलॉजी है, उन सबसे जुड़े अपडेट भी आते रहते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि हमेशा आपने सभी तरह के अपडेट्स है उसको सराहा है। कमेंट्स में अक्सर बातचीत होती है, हम डिस्कस करते रहते हैं कि कौन सी टेक्नोलॉजी इंडिया को सूट करती है, fuel cell technology government of India पर क्या कर रही है, क्यों नहीं कर रही है, अगर लेट हो रहा है क्यों इतना लेट हो रहा है, अक्सर बात होती रहती है सभी। तो अच्छी बात है, जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी इंटरेस्ट के साथ इस चैनल को देखा जा रहा है। मुझे बहुत खुशी है आज कि पिछले तकरीबन डेढ़ साल का समय लगा है पूरे सेटअप 2019 में जनवरी मंथ में स्टार्ट किया था और आज 1000 वीडियोस पूरी हुई हैं। आप सबका साथ रहा है, सपोर्ट रहा है, तभी ये सब हो पाया है। अदरवाइज इतनी कंटिन्यूटी, ये छोटा एक सेटअप नहीं था 1000 वीडियोस को अपलोड करना। तो इस सब के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से एक आप सबका बहुत शुक्रिया साथ देने के लिए। इसके अलावा दोस्तों कुछ और बातें भी है जो आज मैं आपके साथ बात करना चाहता हूं, क्योंकि पिछले डेढ़ साल में काफ़ी एक तरह से यारी दोस्ती वाला एक हो गया, आपके साथ लिंक बन गया है भाइयों जैसा। तो उसके अलावा मैंने लास्ट वीडियो में जब मैं फेस टू फेस हुआ था तब मैंने आपसे एक राय मांगी थी कि मैं एक पंजाब एक टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर शुरू करना चाहता हूं, क्योंकि जो हालात है लॉकडाउन के बाद जॉब्स का, जो इवन ट्रेंड पर्सन थे उनको जॉब नहीं मिल रही है, जो बच्चे जस्ट अभी पढ़ के निकले हैं या जस्ट अभी पिछले दो तीन चार महीनों में स्टडी कंप्लीट किया, उनका क्या होगा, उनको बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो उसी पर उसी को थोड़ा सा आ, समझते हुए मैंने इस टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर को शुरू करने की मैंने प्लानिंग की थी, आपसे पूछा था, वीडियो डाली थी, तो काफ़ी अच्छा आपने भी मुझे सराहा है कि बिल्कुल मुझे वो करना चाहिए। काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स आया, तो मैं उस पर काम कर रहा हूँ। बिल्कुल रजिस्ट्रेशन वगैरह जो है सारा प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, रजिस्ट्रेशन शुरू हो गई है। एक बार थोड़ा सा कुछ अगर हालात ठीक होते हैं तो मैं ट्रेनिंग भी स्टार्ट कर दूंगा उन बच्चों की। इसके अलावा एक और बात है जिसमें आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और वो था कि जो लास्ट अभी जो ईद का फेस्टिवल निकला है, तो मैंने अपने मुस्लिम भाई बहनों को ईद की मुबारक दी थी। आप लोगों ने भी काफ़ी उसके साथ मुझे शेयर कमेंट किया था, आपने भी मुबारकबाद दी, बट फिर भी कुछ लोग ऐसे थे जिनको ये दिक्कत थी कि मैंने एज ए आप क्यों उनको विश किया, तो कुछ नेगेटिव काफ़ी कमेंट आए थे। तो मेरी आदत है शुरू से ही डे वन से कि इस तरह के नेगेटिव जो कमेंट्स होते हैं उनको मैं रिमूव कर देता हूँ। साथ में नॉट ओनली रिमूव करता हूँ, वो जो भी पर्सन होता है मैं उसको हमेशा के लिए ब्लॉक भी कर देता हूँ। ब्लॉक मीन्स वो मेरी वीडियोस देख सकता है बट किसी तरह के कमेंट इन फ्यूचर नहीं डाल सकता, अगर वो किस तरह के हेट स्पीच करता है या किसी और धर्म के खिलाफ कोई बात करता है। इस चैनल पर singh auto zone पर इस तरह की कोई भी बात समझी आ, को सहारा नहीं जाएगा। बिल्कुल मेरी तरफ से ये इसके लिए बिल्कुल ना है। लेकिन एक बात सोचने वाली है कि दोस्तों क्यों इतनी नफरत क्यों भर गई है हम लोगों में। अब मुद्दे पर आते हैं कि ऐसा क्या हो गया कि स्पेशली पिछले चार पांच साल में देख रहा हूं मैं सोशल मीडिया पर जो जो मैं पढ़ता हूँ, कमेंट्स पढ़ता हूँ लोगों के, कितना ज्यादा हेट है हमारे अंदर। मैं आप एक यहाँ पर मैं मैं रीजन नहीं पूछने वाला, लेकिन मैं सिर्फ इतनी सी बात आपको क्लियर कर देता हूं कि इस हेट से किसी का फायदा नहीं होने वाला है, सिर्फ नुकसान है। कुछ लोगों का इससे फायदा भी हो रहा है लेकिन हमारा नुकसान है। इस माहौल में, पेंडेमिक में, लॉकडाउन में जो जॉब्स की दिक्कत है, यहाँ पर रोटी के लाले पड़े हुए हैं लोगों के, कि काम कैसे, फैमिली सड़कों पर आ गई है। ऐसे माहौल में भी हम अगर ऐसी बातें कर रहे हैं, हेट स्पीच कर रहे हैं, तो मुझे समझ नहीं आता कि हम कहाँ जाएंगे, हमारा देश कहाँ जाएगा, किस तरफ जा रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। हमें साथ रहना पड़ेगा क्योंकि आ, कोई भी आबादी है वो इतने हजारों सालों से इंडिया में रह रहे हैं, उनकी वो कहीं नहीं जाने वाले, उन्होंने यही रहना है। आप इस बात को समझ लीजिए, आपके साथ ही रहना है उन्होंने। आप जो मर्जी कर लीजिए, आपके कमेंट करने से कुछ नहीं होने वाला, वो आपके साथ ही रहेंगे, आपके आसपास ही रहेंगे। तो ऐसे में हेट के साथ क्यों जीना है, जब पता है कि इकट्ठे यहीं जीना है, यहीं मरना है इस भारत देश में, तो हेट के साथ क्यों जीना है? खुशी के साथ, प्यार के साथ आप लोग क्यों नहीं रह सकते? काफी कुछ है कहने को, लाइक गवर्नमेंट भी चाहती है कि हम आपस में बढ़ जाएं। डिवाइड एंड रूल की राजनीति शुरू से ही पहले अंग्रेज करते रहे, आज आज की डेट में हमारे नेता लोग कर रहे हैं। मैं किसी पर्टिकुलर पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, मेरे लिए ना तो भारतीय जनता पार्टी कोई मायने रखती है, ना कांग्रेस मायने रखती है, ना अकाली दल पंजाब में मायने रखता है, क्योंकि इन लोगों ने किसी के लिए कुछ नहीं करना, ये सिर्फ अपना फायदा देखते हैं, कहाँ इनका फायदा है, कहाँ इनकी पार्टी का फायदा है। तो ऐसे में एक सिंपल सी बात है, एज ए एक भाई, एज ए फ्रेंड मैं आपके साथ बात कर रहा हूं कि इन चीजों से हमें कुछ नहीं है, कुछ नहीं हासिल होने वाला है। जब इकट्ठे रहना है, इकट्ठे जीना है, इकट्ठे ही मरना है, हमें इसी देश में रहना, तो फिर हेट के साथ क्यों जीना दोस्तों? भाईचारे के साथ, प्यार के साथ आप क्यों नहीं रहते? बस सोल्यूशन भी बता देता हूं आपको इस चीज का कि इस चीज से कैसे बचा जाए। सबसे बड़ा उसका सोल्यूशन रास्ता, जो इजी रास्ता ये है कि अपने आप को जो सोशल मीडिया है, सो कॉल्ड स्पेशली फेसबुक, और जो ये कुछ पर्टिकुलर चैनल चलते हैं जो हर टाइम बस लगे रहते हैं एक चीज के पीछे, हमेशा दिखाने के पर्टिकुलर एक जो कौम है वो बहुत नुकसान कर रही है, ऐसा कुछ नहीं है। सोशल मीडिया पर मैं मैं लिख कर देता हूं कि 80 टू 85 परसेंट जो है वो झूठ चलता है। सीधा सा फंडा है, अगर आप झूठ आपके सामने लगातार बोला जाए, एक महीने दो महीने आपके साथ किसी चीज झूठी बात को आपके सामने रखा जाए बार बार नए नए तरीके के साथ, तो आपको कहीं ना कहीं वो सच लगने लगेगा। वही चीज यहाँ गेम यहाँ खेली जा रही है, हर टाइम आपके आसपास वही झूठी न्यूज घूमती है, तो आपको लगने लगता है कि यार पर्टिकुलर जो कौम है वो गड़बड़ कर रही है, ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। लेकिन दोस्तों केसेस होते होंगे बहुत कम है, दोनों तरफ के केसेस होते हैं, हम एक तरफ का नहीं लेके जा सकते। तो ऐसे में सिर्फ सारा ध्यान एक तरफ देना अच्छा नहीं है। और एक और चीज मैं आपको क्लियर कर दूं थोड़ा सा, कई लोगों को थोड़ी गलत फहमी है कि हम सरदारों का मुस्लिम के साथ कोई दिक्कत है, दिक्कत मीन्स हमारे गुरु के टाइम से कोई लफड़ा चल रहा है। दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है। पहले भी सरदारों का मुस्लिम के साथ कोई जाति दिक्कत नहीं थी, सिर्फ जो कट्टरपन था हम उसके खिलाफ खड़े हुए थे। आज भी कट्टरपन हमारे दिल में भरा हुआ है, हम सरदार आज भी उस कट्टरपन के खिलाफ है। तो इस बात को समझिए आप, आ, कभी भी किसी जाति समुदाय के साथ कोई दिक्कत ना रखिए, ज्यादा इन चीजों में मत पड़िए, आपके लिए दिक्कत होगी। आप तो चलो अब अपनी बात करता हूँ, मेरे पास जैसे मैं चालीस साल का हूँ, बीस पच्चीस साल और जी लूंगा, उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन है उसके बारे में सोचिए, उन्होंने यहीं रहना है, यहीं जीना है, तो उनके लिए आप माहौल क्यों खराब कर रहे हो। इसी तरह से चलता रहा दोस्तों तो ये भारत देश रहने लायक नहीं रहेगा। आपस में अगर कूटमार होने लग गई तो नुकसान दोनों तरफ का होगा, ये बात आप समझ लीजिए। तो ऐसे में थोड़ा समझिए, थोड़ा पढ़े लिखे हो यार आप, सीधी सी बात है, इन चक्करों में क्यों पड़ रहे हो किसी की। आप अपना अपना सोचिए ना, आप ये मत देखिए पूरे देश में क्या हो रहा है, आप ये देखिए आप जहां रहते हो उस एरिया में क्या हो रहा है, कि आपको उस तरह की न्यूज आपके एरिया में दिखाई दे रही है जहां पर रह रहे हो, जहां पे आपको सब मालूम है, सबको जानते हो, क्या उस एरिया में कुछ हो रहा है, फलानी स्टेट में ऐसा हो गया, फलानी कंट्री में ऐसा हो गया, आप गए हो वहां पे। मैं फिर कह रहा हूं, न्यूज पे, सोशल मीडिया पे 80 टू 85 परसेंट झूठ चलता है। आप ये देखिए सबसे पहले कि आपके आसपास क्या हो रहा है, क्या वो न्यूज से रिलेटेड कुछ आपके एरिया में हो रहा है, नहीं हो रहा तो फिर समझ जाइए यार। As a brother, as a friend कहना मेरा फर्ज था, <coughs> माफ कीजिए। अब आपने कैसे जीना है, नफरत के साथ जीना है, प्यार के साथ जीना है, वो मर्जी आपकी है, पढ़े लिखे हो आप सब। आ, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद वीडियो को अंत तक देखने के लिए। जय हिंद।